नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल INDOLIYA G में। तो दोस्तों हम करेंगे स्टैटिक जीके के मिक्स क्वेश्चन करेंगे। दोस्तों आज हमने आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन कराए थे, आज कुछ हम मिक्स क्वेश्चन करेंगे, तो आप इन सभी के आंसर देना दोस्तों। मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, तो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को भी मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। राजस्थान का एकमात्र रेलवे स्टेशन का नाम क्या है? जैसलमेर, जोधपुर, उदयपुर, माउंट आबू। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। दोस्तों जो इसका सही आंसर हो जाएगा, जो राजस्थान का एकमात्र रेलवे स्टेशन है दोस्तों माउंट आबू। क्या है? माउंट आबू दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा। माउंट आबू में दोस्तों एक मंदिर है, दिलवाड़ा जैन मंदिर। तो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और दिलवाड़ा मंदिर के बहुत बार पूछा जाता है दोस्तों हर एक परीक्षाओं में। तो अब यहाँ से क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे गहरा बंदरगाह, बंदरगाह दोस्तों क्या होता है? जो पानी के जहाज होते हैं उनका स्टेशन होता है, इसको पोर्ट कहते हैं दोस्तों। तो ये जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, मुंबई बंदरगाह, कांडला बंदरगाह और विशाखापट्टनम बंदरगाह। दोस्तों जो सबसे गहरा बंदरगाह है वो हो जाएगा आपका कौन सा? विशाखापट्टनम बंदरगाह। कौन सा दोस्तों? विशाखापट्टनम बंदरगाह हो जाएगा सबसे गहरा बंदरगाह। तो चलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, पूर्व का स्कॉटलैंड, पूर्व का स्कॉटलैंड किस शहर को कहा जाता है? पूर्व का स्कॉटलैंड किस शहर को कहा जाता है? बेंगलुरु कर्नाटक, नासिक महाराष्ट्र, शिलोंग मेघालय, कोहिमा नागालैंड। तो दोस्तों बताएं पूर्व का स्कॉटलैंड किसको कहा जाता है? दोस्तों जो पूर्व का स्कॉटलैंड है वो कहा जाता है शिलोंग मेघालय को। किसको दोस्तों? शिलोंग मेघालय को कहा जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है, पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह दोस्तों आपको बताना है कहाँ पर है। दमन और दीव, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दादरा और नगर हवेली, लक्षद्वीप। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो जो दोस्तों जो पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह है वो आपका हो जाएगा कहाँ पर? अंडमान निकोबार में। पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह दोस्तों जो अंडमान निकोबार की कैपिटल है वो पोर्ट ब्लेयर है दोस्तों, जो कि लिटिल अंडमान में स्थित है पोर्ट ब्लेयर। तो चलते हैं साउथ अंडमान में, सॉरी दोस्तों लिटिल अंडमान में नहीं, साउथ अंडमान में स्थित है पोर्ट ब्लेयर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि केरल राज्य का स्थापना किस वर्ष की गई थी? केरल राज्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? दो दिसंबर उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे, पाँच दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। तो दोस्तों बताएं अब इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों जो केरल राज्य है उसकी स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? तो वो हुई थी दोस्तों ग्यारह वो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि भारत की पूर्व से पश्चिम तक की दूरी कितनी है? यानी कि दोस्तों ये भारत है, जैसे कि इस तरीके से दोस्तों बना लें आप, और यहाँ पर ये, ये इस तरीके से हो जाएगा। तो ये दोस्तों पश्चिम हो गया, पश्चिम तट हो गया ये, और ये पूरब हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक की आपको डिस्टेंस बतानी है कितनी हो जाएगी। ऑप्शन है आपके सामने बत्तीस चौदह, उनतीस सौ तैंतीस, बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर और तेईस सौ तैंतीस। तो दोस्तों एक ऑप्शन दो बार रिपीट हो गया, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। दोस्तों पूरब से पश्चिम की जो लंबाई है वो उनतीस सौ तैंतीस है और उत्तर से दक्षिण की लंबाई चौदह बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। कितनी? बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा किस राज्य में है? स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा आपको बताना है। त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, छत्तीसगढ़। बताएं दोस्तों जो स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा है वो है आपका छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में है स्वामी विवेकानंद हवाई अड्डा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कलमकारी लोक कला शैली का संबंध किस राज्य से है? कलमकारी लोक कला शैली का संबंध किस राज्य से है? आंध्र प्रदेश। दोस्तों ये लोक कला शैली ये सभी हमने अपने टॉपिकों में कवर कराई हैं, तो आप उनको ज़रूर देखें, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है। और तमिलनाडु, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश। जो कलमकारी लोक कला शैली है वो कहाँ है दोस्तों? आंध्र प्रदेश में। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अहमदाबाद शहर किस नदी के तट पर स्थित है? अहमदाबाद शहर दोस्तों आपको बताना है। तो ये ऑप्शन दिए हुए गंगा नदी, साबरमती नदी, गोदावरी नदी और यमुना नदी। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका साबरमती नदी। कौन सा है दोस्तों? अहमदाबाद शहर साबरमती नदी के किनारे स्थित है। और गंगा नदी दोस्तों यूपी से होकर जाती है और यमुना नदी भी यूपी से प्रयागराज में मिलती है। तो ये आपके यूपी जी के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कौन सा राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान इसका सही आंसर हो जाएगा बंगाल टाइगर के लिए। दोस्तों ये काजीरंगा कहाँ पर है? असम में, और मानस भी असम में, और बांधवगढ़ कहाँ है दोस्तों? ये मध्य प्रदेश में हो जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार राजस्थान में मनाया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार राजस्थान में मनाया जाता है? राजस्थान में दोस्तों गुड़ी पड़वा, बूंदी उत्सव, बोनालू, माथो नारंग। तो बताएं दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बूंदी उत्सव। बूंदी उत्सव दोस्तों कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान में मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा दोस्तों कहाँ पर मनाया जाता है? महाराष्ट्र में। ये सभी हम आपको करा चुके हैं त्यौहार से रिलेटेड। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय नरकटियों नर्तकियों में से भारतीय इतिहास की पहली महिला थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया था? रुक्मणी देवी अरुंडल, मल्लिका साराभाई, सरोज खान, जूही चावला। दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रुक्मणी देवी अरुंडेल। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में गोंचा महोत्सव मनाया जाता है? गोंचा महोत्सव दोस्तों बताना है आपको। झारखंड, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गोवा। तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। गोंचा महोत्सव दोस्तों बताना है आपको। तो ये कहाँ पर हो जाएगा? छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में गोंचा महोत्सव। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है कि आईपीएल की शुरुआत किस वर्ष से हुई थी? आईपीएल की शुरुआत दोस्तों बताना है आपको किस वर्ष से हुई थी। तो आईपीएल की शुरुआत 2010, 2009, 2008, 2007। दोस्तों जो आईपीएल की शुरुआत हुई थी वो 2008 से हुई थी। कब से? 2008 से दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी। और पहला टाइटल किसने जीता था दोस्तों? राजस्थान रॉयल्स ने पहला टाइटल जीता था। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और जो लेटेस्ट जो जीता है दोस्तों लास्ट वाला वो चेन्नई सुपर किंग ने। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन दिया हुआ है फ्रीडम इन एक्जाइल किस व्यक्ति की प्रसिद्ध आत्मकथा है? Mahatma Gandhi, Barack Obama, Nelson Mandela, Dalai Lama. तो दोस्तों बताएं इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रीडम इन एक्साइल दोस्तों दलाई लामा की ये आत्मकथा हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपके क्वेश्चंस हो जाते हैं कंप्लीट। तो वीडियो आपको कैसी लगी, 15 में से आपका क्या स्कोर रहा, कमेंट करके जरूर बताएं। और वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you, all the best.